अस्सलामुअलैकुम, मैं Sir Ahsan Abdullah Patel लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे जहाँ पर हमने छोड़ा था। तो एक्स टू एक्स स्क्वायर में क्या होगा, पावर नीचे उतरेगी, टू टू ज़ा फोर और पावर में से एक माइनस होगा, थ्री एज इट इज़ और एक्स का डेरिवेटिव वन, फोर कांस्टेंट है, ज़ाहिर इसका डेरिवेटिव ज़ीरो आएगा। यहाँ पर जब पावर नीचे उतरेगी तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और माइनस वन में से एक और माइनस हो जाएगा। यहाँ पर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा क्योंकि पावर नीचे उतरेगी, थ्री टू ज़ा सिक्स और पावर में से एक माइनस हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, minus two minus one. Simplify करेंगे इसको, पावर माइनस में आ रही है, मर्जी है हमारी, हम चाहें तो माइनस की पावर को अपॉन में करके लिख सकते हैं। ठीक, चलिए पार्ट फोर, इसमें क्या कह रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है आप देख सकते हैं अपॉन में एक्स क्यूब मौजूद है, तो हम क्या करेंगे, हर किसी को अलग अलग एक्स क्यूब के साथ डिवाइड कर देंगे। हर किसी को अलग अलग हमने क्या किया, एक्स क्यूब के साथ डिवाइड कर दिया। तो जब एक्स क्यूब से डिवाइड करेंगे, बेस सेम पावर ऐड होती है और डिवाइड होते हैं तो बेस सेम पावर सब्ट्रैक्ट होती है। तो आप देख सकते हैं टू में से थ्री जाएगा माइनस वन, वन में से थ्री जाएगा माइनस टू, और ये पूरी की पूरी पावर जब ऊपर आएगी तो क्या हो जाएगी, माइनस थ्री। उसके बाद हम both side d by d x apply करेंगे। हाँ भाई, अब क्या करेंगे हम, कांस्टेंट आपको पता है टू का डेरिवेटिव ज़ीरो आएगा, पावर नीचे उतरेगी माइनस माइनस प्लस, पावर में से वन माइनस कर देंगे, पावर नीचे उतरेगी plus minus minus four two ज़ा एट और पावर में से एक हम माइनस कर देंगे। हाँ भाई, minus minus plus three two ज़ा सिक्स और पावर में से एक हम माइनस कर देंगे, ये हो जाएगा three x minus two, eight x minus three और सिक्स एक्स माइनस फोर। चाहें तो पावर को अपॉन में ले जाएं, सिंपल, चाहें तो एलसीएम ले लीजिए, ये हो जाएगा three x square minus eight x plus six. Basics हमारे मुकम्मल हुए। फर्दर प्रोडक्ट रूल और क्वोशेंट रूल आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम।